हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel KJ revolution में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारा strategy for JEE session 4। Clear. अभी तक हमने आपके साथ Strategy for JEE के लिए सेशन 3 डिस्कस कर लिए थे। वहाँ पर हमने कई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं और यहाँ पर बाकी के और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बिल्कुल बिल्कुल रियल हैं आपके लिए, ये तो आपको फॉलो करने ही चाहिए। अगर ये पॉइंट आपने फॉलो किए हैं तो आपकी प्रोबेबिलिटी कई गुना आपकी बढ़ जाएगी JEE में सिलेक्शन की। क्लियर, ये मेरी आपसे गारंटी है, बिल्कुल क्लियर। बस आप ये स्ट्रेटजी सेशन अटेंड कर रहे हो, क्लियर, क्योंकि ये सारे स्ट्रेटजी सेशन केवल आप लोगों के लिए ही बनाए जा रहे हैं, आप लोगों के लिए ही आपकी JEE में सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी बढ़ाने के लिए। देखो, पढ़ सारे बच्चे रहे हैं, क्लियर, लेकिन जो एक यूनिक तरीके से पढ़ेगा, एक स्ट्रेटजी बेस्ड तरीके से पढ़ेगा, जो एक मेंटेनेंस बना के पढ़ेगा, ठीक है ना, सिलेक्शन उसी का होगा। क्लियर। नॉलेज सबके पास है, लेकिन उस नॉलेज को यूज कौन किस तरीके से कर रहा है, इस बात पे डिपेंड है आपका सिलेक्शन। क्लियर। कोई भी एग्जामिनेशन हो आपका, कोई भी छोटे से छोटा एग्जामिनेशन, बड़े से बड़े एग्जामिनेशन, डिपेंड नॉलेज केवल नहीं करती है। देखो, कोई भी एग्जामिनेशन को क्रॉस करने के लिए नॉलेज तो हाँ एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन सब कुछ नहीं है। क्लियर। तो यहाँ पर आपको हर प्रकार का एक मेंटेनेंस बना के चलना है। क्लियर। और उसको मद्देनजर रखते हुए <laughs> उसको देख के ही हमें आगे की अपनी तैयारी को कंटिन्यू करना है। क्लियर। इतनी चीज क्लियर हुई सारे बच्चों को, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हम strategy for JEE session 4। Clear. तो आज का जो यहाँ पर जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं डिस्कस करूँगा, इस सारे बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, इनको बहुत ध्यान से फॉलो करना और ये आपको इंक्रीज करेंगे आपकी JEE में सिलेक्शन में प्रोबेबिलिटी को, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा। आज का जो फर्स्ट पॉइंट है हमारा वो क्या है, work on your concept. Clear. कोई भी टॉपिक हो आपका, चाहे वो फिजिक्स का हो, चाहे वो केमिस्ट्री का हो, चाहे वो mathematics का हो, कोई भी टॉपिक हो, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट पे पकड़ बनानी है, ठीक है ना। देखो, प्रैक्टिस एक सेकंड चीज है, लेकिन सबसे पहले आपको उस कॉन्सेप्ट पे पकड़ होनी चाहिए। कोई भी टॉपिक हो, सबसे पहले आपको उसके कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियर कर लेना है। क्लियर। सबसे पहले उसके कॉन्सेप्ट को पकड़ बनानी है। उसके कॉन्सेप्ट पे जितनी भी मैं, अगर कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आए तो उसके क्वेश्चन नहीं करना है, सबसे पहले हमें उसी कॉन्सेप्ट को, हाँ एक प्रोसीजर ये होता है कि कई टॉपिक mathematics में इस तरीके से होते हैं कि कई बार कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता बच्चों को, लेकिन कॉन्सेप्ट को हम क्वेश्चन के थ्रू ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंड कर सकते हैं। हाँ, तो एक ये बेटर है, ठीक है ना, लेकिन समझना तो हमें कॉन्सेप्ट को ही पड़ेगा।
क्लियर? तो कॉन्सेप्ट बहुत स्ट्रांग होने चाहिए आपके। क्लियर? क्योंकि JEE मेंस में मोस्टली JEE मेंस में अगर छोड़ भी दिया जाए तो JEE एडवांस में वही बच्चे अच्छा कर पाते हैं, ये देखा गया है, जिनके कॉन्सेप्ट पे पकड़ अच्छी है। क्योंकि JEE एडवांस में इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो बेसिकली कॉन्सेप्ट बेस्ड हो, ठीक है ना। जिन बच्चों की कॉन्सेप्ट में पकड़ अच्छी होती है ना, वही JEE एडवांस में बेटर कर पाते हैं। क्लियर? तो सबसे इंपॉर्टेंट फर्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, वर्क ऑन your concept. हमें अपने कॉन्सेप्ट पे पकड़ बनानी है। कॉन्सेप्ट जितने भी अच्छे हम अपने कर सकते हैं, हम उन कॉन्सेप्ट को अच्छा करेंगे। क्लियर? समझ में आया? सेकंड पॉइंट पे आते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है, स्टडी एग्जाम्पल केयरफुली। देखो, कोई भी टॉपिक हो, आप उसके एग्जाम्पल, जो भी आप उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं, उनको बहुत ध्यान से देखिएगा। आप प्रोसीजर देखिएगा कि कॉन्सेप्ट का हर एक स्टेप क्या फॉलो हो रहा है क्वेश्चन के थ्रू, और नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है। क्लियर? हर जो भी एग्जाम्पल है उन्हें हमें बहुत केयरफुली तरीके से पढ़ना है। क्लियर? जो भी कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है उसको देखिए कि कॉन्सेप्ट कैसे अप्लाई हो रहा है। क्लियर? क्योंकि यहाँ पर आप जैसे ही क्वेश्चन को करेंगे, ये नहीं होना चाहिए कि आप कॉन्सेप्ट कुछ और है, क्वेश्चन कुछ और तरीके से कर रहे हैं। नहीं, कॉन्सेप्ट पे बेस ही क्वेश्चन आपको ध्यान से आने चाहिए। आपको दिखना चाहिए, कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं तो आपको उसमें कॉन्सेप्ट दिखना चाहिए कि हाँ ऐसा ऐसा था कॉन्सेप्ट, वो ही अप्लाई होके क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है। क्लियर? सेकंड चीज समझ में आई कि आपको एग्जाम्पल्स को भी बहुत केयरफुली तरीके से पढ़ना है। ओके, कई बच्चे होते हैं कि वो एग्जाम्पल वगैरह नहीं देखते, एक्सरसाइज के क्वेश्चन ही करने लगते हैं। नहीं, एग्जाम्पल बहुत केयरफुली तरीके से देखिए, क्योंकि कई बार उन्हीं पे बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। ओके, ठीक है, सेकंड इंपॉर्टेंट चीज। अब देखो थर्ड क्या है, spend some time every day solving problem. Clear? Mathematics में तो ये बिल्कुल आपको फंडा, JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट तो बिल्कुल दिमाग में आपको फिट कर ही लेना है कि हर दिन हमें एग्जाम्पल सॉल्व करने हैं, कुछ ना कुछ तो प्रैक्टिस करनी ही है प्रॉब्लम की, ठीक है ना। और ऐसा mathematics में नहीं, हर सब्जेक्ट में, आपके पीसीएम सब्जेक्ट है, फिजिक्स में भी आपको इक्वली फोकस करना है, केमिस्ट्री में भी इक्वली फोकस करना है और mathematics में भी, ठीक है ना। हाँ, mathematics में क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं तो थोड़ा समय इंक्रीज कर सकते हैं प्रॉब्लम को सॉल्विंग करने के, ठीक है ना। लेकिन हर दिन हमें कंटिन्यूअसली प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। क्लियर? ऐसा नहीं कि मान लो एक दिन आपने 100 प्रॉब्लम सॉल्व कर ली, एक दिन बिल्कुल भी नहीं की, नहीं, आप 50 प्रॉब्लम पर डे सॉल्व करें, लेकिन पर डे, ठीक है ना। हर दिन आपकी कंटिन्यूअसली क्या चलनी चाहिए, पढ़ाई चलनी चाहिए। हर दिन हमें क्या करना है, सॉल्व करना है क्वेश्चन को। क्लियर?
क्योंकि अगर आप सॉल्यूशन नहीं करेंगे क्या होता है, देखो स्टडी अगर हमारी कंटिन्यूअसली बनी रहती है तो हमें उस पर कॉन्फिडेंस भी आता है और एक जो हमें क्वेश्चन को देख के ही उसका सॉल्यूशन दिखने लगता है। एक कैसे होता है, हमारी प्रैक्टिस से, हम कितना क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर रहे हैं, कितना हम उसका अभ्यास कर रहे हैं, इस बात पर डिपेंड करता है। समझ रहे हैं ना आप? जैसे ही क्या देखना, आप सभी बच्चों का होता है, कभी आप कोई बुक को अगर ज़्यादा देर तक नहीं पढ़े तो आपको ऐसा लगता है कि अरे अब तो वो टॉपिक गड़बड़ हो गया, ठीक है ना। कोई भी टॉपिक हो अगर आप नहीं देखें तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल डाउन हो जाता है। अगर आप 4-5 दिन ही कोई बच्चा अगर JEE की जो तैयारी कर रहा है 4-5 दिन का ही रेस्ट ले ले तो उसे ऐसे लगने लगता है अब तो मैं बहुत पीछे हो गया हूँ। क्लियर? क्यों लगता है? क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो गया ना, आप स्टडी से बिल्कुल हट गए। स्टडी से जैसे ही हटे तो आपका उसके साथ कनेक्शन टूट गया। जब आपका कनेक्शन टूट जाता है ना किसी भी चीज़ के साथ तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी डाउन हो जाता है। क्लियर? तो हर दिन आपको कनेक्शन बना के रखना है। क्लियर? तो हर दिन हमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स को हर सब्जेक्ट की सॉल्यूशन करना है। ओके, क्लियर हुआ? आया थर्ड पॉइंट समझ में आया? ओके, तो यहाँ तक के जो थर्ड पॉइंट है ये इम्पोर्टेंट थे और आपको फॉलो भी करने हैं। लेकिन अब जो मैं पॉइंट आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ वो बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर इवन बोला जाए तो इस सेशन का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट वही है। क्लियर? कई बच्चों को दिक्कत होता है, ये हमारे डेली लाइफ में भी कई बार इसी तरीके से हमें कोई अगर सिचुएशन मिल जाए, कोई कठिन सिचुएशन मिल जाए, कोई प्रॉब्लम आ जाए अगर हमारी लाइफ में, तो उसको भी आपको इसी तरीके से फेस करना है जिस तरीके से हमारे क्वेश्चन में अगर कोई हार्ड टॉपिक हमें मिल जाता है। ठीक है ना। तो आज का इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या रहेगा हमारा? फोर्थ पॉइंट इम्पोर्टेंट रहेगा। क्लियर? सबसे टॉप मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्या है? How to understand tough topics. ये तो देखो कोई बोल ही नहीं सकता कि मुझे कोई टॉपिक टफ लगता नहीं है, ठीक है ना। हर बच्चे को कोई ना कोई उसका वीक पॉइंट जरूर होता है, चाहे वो केमिस्ट्री में हो, चाहे वो फिजिक्स में हो, चाहे वो mathematics में, कोई ना कोई टॉपिक ऐसा जरूर होता है किसी ना किसी बच्चे का जो उसे टफ लगता है। तो मेरे विश्वास मानिए, ये टॉपिक समझने के बाद आप कोई भी टफ टॉपिक को 2 मिनट में क्लियर कर देंगे, बिल्कुल क्लियर कर देंगे। क्लियर? कोई भी टफ टॉपिक है उसकी एनालिसिस समझ लीजिए तो आप उसको फोड़ देंगे, एग्जाम में भी फोड़ देंगे, अभी भी फोड़ देंगे और बाकी कभी भी हो आप उसको फोड़ देंगे। क्लियर? तो आइए देखते हैं, समझते हैं। देखो फर्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, कोई भी डिफिकल्ट टॉपिक है आपको उसको कई पार्ट में ब्रेक कर देना है। क्लियर? कई पार्ट में break down the topics in several parts. कोई कठिन टॉपिक है नहीं, हम इकट्ठा उसको नहीं देखेंगे, हम क्या करेंगे, उसको कई पार्ट में डिवाइड कर देंगे। आपको एक टॉपिक है, मान लीजिए कोई कठिन टॉपिक है, उसको सेवरल पार्ट्स में डिवाइड कर दीजिए। ओके, कई छोटे छोटे पार्ट में उस टॉपिक को, टफ टॉपिक को डिवाइड कर दीजिए। हम एक साथ उसको कवर नहीं करेंगे, हम तो अलग अलग पार्ट में देखेंगे, ठीक है। फिर सेकंड स्टेप क्या है, draw diagram to understand the topic. जो भी अगर कोई टॉपिक ऐसा है जिसका डायग्राम पॉसिबल है तो जरूर उसको उसके डायग्राम के थ्रू समझिए, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आपको दिखे ना, विजुलाइज हो, तो आपको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड होती है उसकी बिल्डिंग, ठीक है ना। तो कोई भी अगर टॉपिक है और टफ है, उसका डायग्राम पॉसिबल है, तो सबसे पहले उसको डायग्राम के थ्रू ही समझें। क्लियर, इतना चीज़ समझ में। और थर्ड क्या है, जो भी आपने सेवरल पार्ट्स ब्रेक किए हैं इनको लर्न वन बाय वन, एक एक करके समझें इनको। क्लियर, आपने कोई कठिन टॉपिक है उसको कई पार्ट में ब्रेक कर दिया, तो अब उन पार्ट को एक एक करके हम कवर करेंगे। हम उस लेंदी पार्ट को साथ में कवर नहीं करेंगे। हमने जो उसके सेवरल पार्ट कन्वर्ट कर दिए हैं उनको एक एक करके हम क्या करेंगे, कवर करेंगे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? सारे पॉइंट्स आए समझ में कि नहीं आए? ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है, डायग्राम के थ्रू हम समझें और उसको कई पार्ट में ब्रेक कर लें। क्लियर, तो अब आपका कोई भी टफ टॉपिक हो, आपको यही स्ट्रेटजी फॉलो करके उसको कवर करना है। और मेरा विश्वास है आप ये फॉलो करिएगा, आपका कोई भी टफ टॉपिक आपको टफ नहीं लगने वाला। क्लियर, समझ में आया कि नहीं आया? तो आज की जो लास्ट लाइन है और आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, वो देखिए क्या है, don't die before your death. ठीक है ना, ये कुछ ही शब्द है लेकिन ये पूरी लाइफ का यार मीनिंग है। कई कई लोगों को मैं देखता हूँ, कई बच्चों को भी देखता हूँ, इवन जो बड़े होते हैं उन्हें भी देखता हूँ, वो यार अपनी डेथ से पहले ही मर जाते हैं, मौत से पहले ही मर जाते हैं। इसका मीनिंग क्या है? मतलब अगर आप देखें ना तो उनमें कोई एनकरेजमेंट ही नहीं रहता, उत्साह ही नहीं रहता, एनर्जी नहीं रहती। आप कुछ देखेंगे इस कुछ कॉलेज में आपके बच्चे भी इस तरीके से होंगे, आप देखेंगे बिल्कुल इस तरीके से ऐसे रहेंगे, बिल्कुल ऐसे। अरे क्या कोई बिल्कुल उनमें एनर्जी नहीं है, मतलब ऐसे गए चश्मा लगा के बस पढ़ रहे हैं बस। अरे इस तरीके के बच्चे कभी भी अगर आईआईटी में आपका सिलेक्शन हो भी गया तो यार आप जीवन की रेस में पीछे रह जाएंगे। अरे एक्टिवनेस होनी चाहिए हमें, एक एनर्जी होनी चाहिए। हर सुबह हमें ऐसा लगना चाहिए, अगर आपको कोई देखे तो ऐसा लगना चाहिए हाँ यार ये बंदा सिलेक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मेरी कंपनी को आगे लेके जाएगा। अगर आप में कोई एनर्जी नहीं है इस तरीके से ऐसे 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 कुकर, अरे क्या होगा, अरे कुछ नहीं होगा इस तरीके से।
हमें में एक एनर्जी दिखना चाहिए, एक एक्टिवनेस दिखना चाहिए कि हाँ इसको फोड़ देंगे हम, अगर फोड़ देंगे तो फोड़ ही देंगे, ठीक है ना। तो ये एक्टिवनेस, ये एनर्जी आपको आपकी लाइफ में बहुत आगे लेके जाएगी। क्लियर? तो हमें मौत से पहले नहीं मरना। देखो एक दिन मरना तो सबको है, लेकिन जब तक जी रहे हैं ना, शान से जिएंगे, एनर्जी के साथ जिएंगे, उसके पहले नहीं, समझ गए ना। बिल्कुल ऐसे नहीं, बिल्कुल ऐसे है कि हम निराश हो गए, बिल्कुल नहीं, कोई नहीं। एक्टिवनेस है, कोई भी काम है फोड़ेंगे उसको। क्लियर, समझ में आया? तो ये JEE की जो जर्नी है वो लेंदी है, इसको हम एक्टिवनेस के साथ जिएंगे, बिल्कुल लाइफ लॉन्ग तरीके से जिएंगे, इस तरीके से नहीं जिएंगे जो ये लाइन है, ठीक है ना। इसके पहले, डेथ के पहले तो हमें कभी मरना ही नहीं है, ठीक है ना। जब तक जिएंगे पूरी लाइफ को एंजॉय करते जिएंगे। क्लियर? तो आज के सेशन में इतना ही रहने देते हैं, लेकिन अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो बिना लाइक के बिल्कुल नहीं जाइएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को ऐसी ही और इंटरेस्टिंग स्ट्रेटजी वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। क्लियर? तो इस वीडियो में यहीं तक, नेक्स्ट सेशन में आएंगे और इम्पोर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अपने आसपास के लोगों से सतर्क रहें, मास्क पहने और देखते रहें KJ revolution. KJ revolution की तरफ से आप सभी को गुड बाय।